नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, स्वागत है आपका Namo Technician फिटर मास्टर के एक और नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आज हम लोग single point cutting tool के nomenclature को स्टडी करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग single point cutting tool के जितने भी नेमिंग किया गया है सारे पार्ट्स को जानेंगे, सारे एंगल्स को जानेंगे, पूरा डिटेल्स में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर आपको लास्ट में वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि इसको single point cutting tool क्यों कहा जाता है। तो जब हम लोग किसी सिलेंड्रिकल जॉब के ऊपर मशीनिंग करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे इसका एक ही एज, एक ही कटिंग एज एक समय पर मेटल को कट करता है, इसीलिए इसको single point cutting tool कहा जाता है। क्लियर। अब हम लोग इसके एक एक पार्ट्स को जानेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पार्ट को सेंक कहा जाता है। ठीक है, ये जो रेक्टेंगुलर शेप का है, ठीक है, इस पार्ट को सेंक कहा जाता है। और सेंक का काम क्या होता है, सेंक का यूज करके हम लोग इसको, जो हमारे Cutting tool है, इसको हम लोग किसी भी टूल होल्डर में फिट कर सकते हैं। क्लियर। इसका जो नीचे का पार्ट है, ठीक है, नीचे का पार्ट को बेस कहा जाता है। क्लियर। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो फेस है इसको रेक फेस कहा जाता है। ठीक है, यहाँ से यहाँ का पोर्शन क्या है, कटिंग एज है या कटिंग पोर्शन हम लोग कहेंगे, और यहाँ से इधर का पोर्शन को हम लोग सेंक कहेंगे। ठीक है, तो जो कटिंग एज है, कटिंग एज का जो ऊपरी सरफेस है इसको रेक फेस कहा जाता है। तो जब हम लोग मशीनिंग करते हैं तो जो हमारा चिप रिमूव होता है वो रेक फेस से होकर ही ऊपर की ओर स्लाइड होता है। क्लियर। तो ये भी पूछा जाता है कि जो हमारा चिप फ्लो होता है वो किस सरफेस से होकर गुजरता है, किस सरफेस से होकर स्लाइड होता है, तो हमारा रेक फेस के ऊपर से अपवर्ड स्लाइड होता है। क्लियर। ये हो गया हमारा फेस। ये जो पोर्शन है, ठीक है, ये हमारा side cutting edge है, ये हमारा side cutting edge है और ये हमारा end cutting edge है। ठीक है, तो यहाँ पर आप दो एज देख सकते हैं, लेकिन जब हम लोग टर्निंग करते हैं या कोई भी मशीनिंग करते हैं तो हमारा एक ही एज एक समय पर काम करता है, इसलिए इसको single point cutting tool कहा जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कटिंग एज है, ठीक है, ये side cutting edge है। side cutting edge बड़ा होता है, फिगर में आपको छोटा दिख रहा होगा, लेकिन side cutting edge क्या होता है, ये बड़ा होता है। और side cutting edge के नीचे का जो सरफेस होता है इसको हम लोग फ्लेंक कहते हैं। ठीक है, कटिंग एज के नीचे का सरफेस को फ्लेंक कहते हैं, क्योंकि side cutting edge बड़ा होता है, इसके नीचे का सरफेस को हम लोग मेजर फ्लेंक कहेंगे। क्योंकि end cutting edge side cutting edge के कंपैरिजन में छोटा होता है, इसलिए इसके नीचे का सरफेस को हम लोग माइनर फ्लेंक कहेंगे।
क्लियर। और यहाँ पर आप एक चीज़ देख सकते हैं, यहाँ पर नोज रेडियस प्रोवाइड किया गया है। नोज रेडियस मतलब यहाँ पर थोड़ा सा आप राउंडेड देख सकते हैं। तो नोज रेडियस जो प्रोवाइड किया जाता है, इसलिए प्रोवाइड किया जाता है जिससे जो हमारा प्रोडक्ट बनता है उसका सरफेस फिनिश बढ़िया होता है और Cutting tool का लाइफ ये इंक्रीज करता है। तो नोज रेडियस के कारण हमारा Cutting tool का लाइफ इंक्रीज होता है और बढ़िया सरफेस फिनिश हमें प्राप्त होता है। और अगर इसमें हम लोग स्मॉल नोज रेडियस रखें, ठीक है, नोज रेडियस छोटा रखें तो बढ़िया सरफेस फिनिश हमें नहीं मिलेगा क्योंकि ज़्यादा हीट जनरेट होगा, ठीक है, ज़्यादा हीट जनरेट होगा, ज़्यादा स्ट्रेस जनरेट होगा, जिसके कारण हमें बढ़िया सरफेस फिनिश नहीं मिलेगा। और अगर हम लोग नॉइज रेडियस को ज़्यादा रखेंगे तो हमारा Cutting tool वाइब्रेट करेगा, क्लियर, उससे भी हमें बढ़िया सरफेस नहीं मिलेगा। तो इसको नोट कर लीजिए। और अब हम लोग एंगल को समझने से पहले, ठीक है, यहाँ पर एंगल को समझना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि बहुत सारा नेमिंग है, इसलिए मैंने अलग से इसका टॉप व्यू, फ्रंट व्यू और साइड व्यू बनाया है, ठीक है। तो इसको समझने से पहले, एंगल्स को समझने से पहले आपको मैंने जो भी पार्ट्स के बारे में बताया ये जानना काफ़ी ज़रूरी था। इसको समझेंगे तभी आप, जब हम लोग एंगल्स को डिफाइन करेंगे तो आपको बढ़िया से समझ में आएगा, ठीक है। और एक चीज़ इसमें आपको समझना होगा कि आप जितने भी लाइंस, ठीक है, जितने भी लाइंस आप देख सकते हैं, ये जितने भी लाइंस है ये क्या है, सेंक के पैरेलल लाइन है। यहाँ इस तरह का लाइन होगा यानी सेंक का पैरेलल लाइन होगा, और इस तरह का लाइन होगा तो सेंक का परपेंडिकुलर लाइन होगा। और ये भी जो लाइन आप देख सकते हैं ये भी सेंक का परपेंडिकुलर लाइन होगा। तो जब हम लोग एंगल्स को डिफाइन करेंगे तब हम लोग परपेंडिकुलर लाइन भी कहेंगे और पैरेलल लाइन भी कहेंगे, किसके रेफरेंस में, सेंक के रेफरेंस में। तो आप लोगों को समझना होगा, ठीक है। जब आप अच्छा से समझ जाएंगे तभी आपके एग्जाम में इससे कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, तो समझना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है। तो इसको देखिए, ये उतना आसान नहीं कि एक बार आप किताब से पढ़ लिए तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आपको करना क्या होगा, इसको चार से पाँच बार, ज़्यादा हो सके तो ज़्यादा ड्रॉ करिए जिससे आपको ये क्लियर होगा, ठीक है। और इसको आप समझ लीजिए। अभी मैं आप लोगों को एंगल्स जितना भी है इसको डिफाइन करके बताऊंगा। इसको अगर आप समझ लेंगे उसके बाद अगर आप किताब पढ़ते हैं तो आपको बढ़िया से समझ में आएगा। तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान दे के सुन लीजिए, ठीक है। तो जब अगर हम लोग साइड से देखेंगे, साइड से देखने का मतलब अगर हम लोग इधर से इसको देखेंगे तो हमारा इस तरह का व्यू बनेगा, क्लियर। तो ये हमारा सिंक है और ये हमारा कटिंग पोर्शन है, तो मैंने आपको क्या बोला था, तो जितने भी इस तरह का लाइन होंगे, ठीक है, वो क्या होगा, सेंक का परपेंडिकुलर लाइन होगा, ठीक है। सेंक का परपेंडिकुलर लाइन भी कह सकते हैं हम लोग, टूल एक्सिस का परपेंडिकुलर लाइन भी हम लोग कह सकते हैं, और बेस का नॉर्मल लाइन भी हम लोग कह सकते हैं। क्लियर, जो भी परपेंडिकुलर लाइन होगा, ठीक है, ये जितना भी लाइन है, तो क्वेश्चन में इस तरह से भी आ सकता है कि बेस का नॉर्मल लिखा रहेगा, ठीक है, बेस का परपेंडिकुलर रहेगा या सेंक का परपेंडिकुलर रहेगा, तो आपको समझना होगा कि ये इस तरह का लाइन होगा, ठीक है। तो जब हम लोग साइड से देखेंगे तो हमें दो एंगल दिखाई देगा, एक बैक Rake angle और फ्रंट Clearance angle, ठीक है। तो ये हमारा आप देख सकते हैं फ्रंट Clearance angle. जब हम लोग इधर से देखेंगे तो हमें ये एंगल दिखाई देगा, ये दोनों के बीच का एंगल। तो ये हमारा क्या है, फ्रंट Clearance angle या end Clearance angle या फ्रंट Relief angle हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। और एक एंगल हमें दिखाई देगा, वो है बैक Rake angle, ठीक है। ये हमारा रेक फेस है, रेक फेस और एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे, किसके रेफरेंस में, बेस के रेफरेंस में एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे, तो दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा, दोनों के बीच का जो एंगल होगा, वो हमारा Rake angle होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैक Rake angle. तो और एक चीज आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, बैक Rake angle हो, टॉप Rake angle हो या Rake angle हो, ये तीनों चीजें सेम है। क्लियर। तो जो बैक Rake angle होता है या Rake angle होता है, ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है, उसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आप बैक, बैक Rake angle को हम लोग डिफाइन कर लेते हैं। तो बैक Rake angle क्या है, तो ये हमारा रेक सरफेस है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रेक फेस है। तो रेक फेस और एक पैरेलल लाइन हम लोग ड्रॉ करेंगे बेस के पैरेलल लाइन, तो दोनों के बीच का एंगल जो हो जाएगा वो हमारा बैक Rake angle हो जाएगा। क्लियर। या हम लोग कह सकते हैं कि सेंक के पैरेलल, या हम लोग कह सकते हैं कि टूल एक्सिस के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करेंगे और जो हमारा रेक फेस होगा दोनों के बीच का एंगल हमारा क्या होगा, बैक Rake angle या Rake angle. तो ये हमारा पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो Rake angle भी हो सकता है। तो जो Rake angle होता है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बताने जा रहा हूँ Rake angle को लेके, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है कि टूल का स्ट्रेंथ किस एंगल के ऊपर डिपेंड करता है, तो टूल का स्ट्रेंथ डिपेंड करता है Rake angle के ऊपर, ठीक है। कैसे, तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या है, ये पॉजिटिव Rake angle है, ठीक है। पॉजिटिव Rake angle इसलिए है क्योंकि जो स्लोप बना हुआ है वो इस साइड बना हुआ है, ठीक है। यहीं पर अगर आपका स्लोप इस तरह से बना होता, ठीक है, स्लोप अगर इस तरह से बना होता तो ये क्या होता हमारा नेगेटिव Rake angle. तो नेगेटिव Rake angle में आप देखेंगे जो टिप है, ठीक है, जो ये टिप है, टिप का थिकनेस ज़्यादा है, ये ज़्यादा मोटा है, तो इसमें नेगेटिव Rake angle में क्या होगा, इसका स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा इसके कंपैरिजन में, ठीक है। पॉजिटिव Rake angle में क्या होगा, इसका जो टिप है इसका थिकनेस कम है, काफ़ी पतला है, जिसके कारण इसका स्ट्रेंथ कम होगा, ठीक है। और जो ये आप देख सकते हैं ये क्या है, ये पॉजिटिव Rake angle है, ये नेगेटिव Rake angle है। और अगर इस तरह से रहे, ठीक है, इस तरह से अगर रहे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो Rake angle, ठीक है, जीरो Rake angle, ठीक है। तो जीरो Rake angle का यूज कहाँ पे किया जाता है, अगर हमें ब्रास के ऊपर मशीनिंग करना होगा तो हम लोग जीरो Rake angle का यूज करेंगे, ठीक है। अगर हमें हार्ड मटेरियल के ऊपर मशीनिंग करना होगा तो हम लोग नेगेटिव Rake angle का यूज करेंगे। अगर हमें सॉफ्ट मटेरियल, डक्टाइल मटेरियल के ऊपर मशीनिंग करना होगा तो हम लोग पॉजिटिव Rake angle का यूज करेंगे। क्लियर। जो हमारा कार्बाइड टूल होता है, इससे भी क्वेश्चन पूछा जाए, जो हमारा कार्बाइड टूल होता है उसमें हमेशा नेगेटिव Rake angle प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। और जो बेक Rake angle होता है, जो Rake angle होता है, ये Rake angle क्या करता है, जो ज्योमेट्री होता है चिप का, चिप का ज्योमेट्री यानी continuous चिप हो सकता है, discontinuous चिप हो सकता है, तो उसको ये कंट्रोल करता है, ये Rake angle कंट्रोल करता है। पॉजिटिव नेगेटिव होता है, ठीक है, पॉजिटिव में अलग ज्योमेट्री होता है और जो हमारा नेगेटिव Rake angle होता है इसमें अलग ज्योमेट्री होता है चिप का, ठीक है। तो ये जो चिप का ज्योमेट्री होता है उसको कंट्रोल करता है Rake angle. क्लियर। तो ये था हमारा Rake angle. अब हम लोग फ्रंट Clearance angle के बारे में जानेंगे। तो फ्रंट Clearance angle मतलब हमारा ये वाला एंगल, ठीक है, ये एंगल हमारा क्या है, फ्रंट Clearance angle. तो फ्रंट क्लियरेंस हम लोग को कैसे डिफाइन करेंगे, तो ये हमारा क्या है, फ्लैंक है, ठीक है। इस सरफेस को क्या कहा जाता है, माइनर फ्लैंक कहा जाता है। तो यहाँ पर हम लोग इसको कैसे डिफाइन करेंगे कि जो हमारा माइनर फ्लैंक सरफेस है, माइनर फ्लैंक सरफेस और सेंक के परपेंडिकुलर लाइन, ठीक है, सेंक से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे या टूल एक्सिस से परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, या जो हमारा ये क्या है, कटिंग एज है, ठीक है, end cutting edge है, इससे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, या बेस के नॉर्मल एक ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो बेस के नॉर्मल और माइनर फ्लैंक सरफेस के बीच का एंगल को हम लोग फ्रंट क्लियरेंस कहेंगे, या कह सकते हैं हम लोग जो हमारा एज है एंड एज, उससे हम लोग परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, और जो हमारा माइनर फ्लैंक सरफेस होगा दोनों के बीच का डिस्टेंस हमारा क्या हो जाएगा, दोनों के बीच का एंगल हमारा क्या हो जाएगा, फ्रंट Clearance angle. या हम लोग कह सकते हैं कि जो फ्रंट Clearance angle होता है इसके कारण हमारा जो माइनर फ्लैंक सरफेस होता है वो इंक्लाइंड होता है, ठीक है। ये भी कह सकते हैं, इस तरह से भी आपको घुमा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको क्लियर होना होगा। तो ये जो फ्रंट Clearance angle क्यों प्रोवाइड किया जाता है, फ्रंट Clearance angle इसलिए प्रोवाइड किया जाता है ताकि जो हमारा Cutting tool है ये वर्कपीस से घर्षण होने से बचे, ठीक है। तो अगर इसमें मान लीजिए एंगल प्रोवाइड किया हुआ नहीं रहेगा तो ये क्या होगा, सीधा स्ट्रेट होगा, और जब हम लोग मशीनिंग क्या करेंगे तो क्या होगा, इसका ये Cutting tool का ये सरफेस और जॉब का सरफेस दोनों क्या होगा, दोनों के बीच रबिंग होगा, ठीक है। तो उसी को प्रिवेंट करने के लिए इसमें फ्रंट Clearance angle प्रोवाइड किया जाता है। क्लियर। अब हम लोग बात करेंगे टॉप व्यू, ठीक है। तो अगर हम लोग टॉप से देखेंगे इसको, अगर टॉप से देखेंगे तो हमें क्या-क्या एंगल देखने को मिलेगा। अगर हम लोग टॉप से देखेंगे तो हमें आप यहाँ पर देख सकते हैं end cutting edge angle, ठीक है। end cutting edge angle क्या है, देखिए यहाँ से, यहाँ से एक, एक हमने रेफरेंस प्लेन लिया है, परपेंडिकुलर लाइन लिया है, ठीक है, सेम के रेफरेंस से। तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन लेंगे और जो हमारा कटिंग एज है, ठीक है, कटिंग एज और कटिंग एज से हम लोग परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, दोनों के बीच का जो एंगल होगा उसको हम लोग एंड कटिंग, end cutting edge कहेंगे। और side cutting edge यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो side cutting edge क्या होगा, जो side cutting edge होगा, side cutting edge और सेंग के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करेंगे या टूल एक्सिस से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे, तो दोनों के बीच का जो एंगल होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, side cutting edge angle होगा, ठीक है। अब इसको हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है। दो एंगल हमें दिखाई देगा टॉप व्यू से, एक हमारा क्या है end cutting edge angle, ये हमारा क्या है end cutting edge angle. तो end cutting edge angle को समझ लेते हैं। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा end cutting edge है और ये हमारा side cutting edge है, क्लियर। तो end cutting edge और यहाँ से एक हम लोग परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। यहाँ से परपेंडिकुलर या हम लोग कह सकते हैं जो टूल एक्सिस है इसके एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, तो दोनों के बीच का एंगल हमारा क्या हो जाएगा, end cutting edge angle. तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि end cutting edge और टूल एक्सिस के परपेंडिकुलर लाइन के बीच का जो एंगल होगा वो हमारा end cutting edge angle होगा।
क्लियर। तो इसमें जो ये एंगल क्यों प्रोवाइड किया जाता है, ये एंगल, इस एंगल को इसलिए प्रोवाइड किया जाता है ताकि जो हमारा Cutting tool है ये जॉब से टकराए नहीं, जॉब से रब ना करे, ठीक है। जैसा Clearance angle प्रोवाइड किया जाता है उसी तरह से इसका भी काम वही है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे side cutting edge, side cutting edge क्या है, ये हमारा side cutting edge है। तो side cutting edge और एक हम लोग लाइन ड्रॉ करेंगे, कहाँ से, यहाँ से side cutting edge के एंड से, या कह सकते हैं कि जो हमारा सेंक है उसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो दोनों के बीच का एंगल हमारा क्या होगा, side cutting edge angle होगा। तो side cutting edge angle turning के केस में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रखता है, ठीक है। side cutting edge क्या करता है, जो कटिंग के दौरान जो चिप फ्लो होता है उसको ये दूर करता है, ठीक है, फिनिश सरफेस से दूर भगाता है हमारा side cutting edge angle. अगर side cutting edge angle provide किया हुआ है, यानी उसका मतलब जब हम लोग टर्निंग करेंगे तो क्या होगा, ऑब्लिक कटिंग होगा। अगर side cutting edge angle provide किया हुआ नहीं रहेगा तो क्या होगा, ऑर्थोगोनल कटिंग होगा। क्लियर। अब हम लोग देखेंगे इसको फ्रंट से, यानी इधर से हम लोग देखेंगे। तो अगर हम फ्रंट से देखेंगे तो हमें इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है। ये जो सरफेस है, आगे का जो सरफेस है वो हमारा ये वाला है, और ये पीछे का सरफेस आप देख सकते हैं ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग side rake angle देख सकते हैं और साइड Clearance angle. यहाँ पर आप देख रहे हैं side rake angle है और साइड Clearance angle, ये side relief angle या साइड Clearance angle, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे, तो इस side rake angle क्या होता है, ये एक ऐसा एंगल है जिसके कारण जो रेक फेस है ये साइड की तरफ इंक्लाइंड होता है, ये साइड की तरफ इंक्लाइंड होता है। ऐसा भी हम लोग इसको डिफाइन कर सकते हैं या कह सकते हैं जो सेंक है, ठीक है, ये रेक फेस और सेंक के परपेंडिकुलर लाइन एक ड्रॉ करेंगे तो दोनों के बीच का जो एंगल होगा वो हमारा side rake angle होगा। या कह सकते हैं जो रेक फेस है, रेक फेस और टूल एक्सिस के परपेंडिकुलर एक हम लोग लाइन ड्रॉ करेंगे, दोनों के बीच का एंगल हमारा side rake angle होगा। तो side rake angle क्यों प्रोवाइड किया जाता है, side rake angle इसलिए प्रोवाइड किया जाता है क्योंकि ये चिप फ्लो को कंट्रोल करता है। तो जब हम लोग कटिंग करते हैं तो जो हमारा चिप होता है इस तरह से अपवर्ड डायरेक्शन में स्लाइड होता है, और जो side rake angle होता है यहाँ से ये बाहर की तरफ निकल जाता है चिप हमारा। तो side rake angle हमारा चिप फ्लो को कंट्रोल करता है। काफ़ी important पॉइंट है, नोट कर लीजिए।
ठीक है। और अब हम लोग बात करेंगे साइड Clearance angle, ठीक है। तो ये हमारा side clearance angle, side clearance angle क्यों प्रोवाइड किया गया है? ताकि हमारा Cutting_Tool और जॉब के बीच घर्षण ना हो, इसी कारण से Clearance angle प्रोवाइड किया गया है। तो इसको हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे? तो इसको हम लोग कह सकते हैं कि साइड Clearance angle के चलते जो हमारा मेजर फ्लैंक है, ठीक है, ये हमारा क्या है, मेजर फ्लैंक, वो इंक्लाइंड है, कह सकते हैं मेजर फ्लैंक हमारा इंक्लाइंड है, या कह सकते हैं कि मेजर फ्लैंक सरफेस और जो एज है side cutting edge, यहाँ से एक हम लोग परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, दोनों के बीच का एंगल हमारा साइड क्लियरेंस होगा। या हम लोग कह सकते हैं कि सेंक के परपेंडिकुलर एक लाइन ड्रॉ करेंगे, या कह सकते हैं कि बेस के नॉर्मल एक ड्रॉ करेंगे, या कह सकते हैं और कुछ नहीं कह सकते हैं, ठीक है। तो सेंक के सेंक के परपेंडिकुलर लाइन, बेस के नॉर्मल लाइन, बेस के परपेंडिकुलर लाइन या टूल एक्सिस के परपेंडिकुलर लाइन एक हम लोग ड्रॉ करेंगे, और जो हमारा फ्लैंक सरफेस है, मेजर फ्लैंक सरफेस, दोनों के बीच का एंगल हमारा साइड Clearance angle होगा। क्लियर? तो यही था single point cutting tool के nomenclature के बारे में। इसके बाद हम लोग इसके जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है उसको डिस्कस करने वाले हैं। इससे अगर आपका मान लीजिए कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर नहीं होता है तो हम कोशिश करेंगे जो हम लोग एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे उसमें आपका single point cutting tool का सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो एमसीक्यू वाला वीडियो को ज़रूर देखिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।